रानी पुलिस थाने के सावलता में दिन दहाड़े एक मकान में चोर घुस गए। गणतंत्र दिवस का प्रोग्राम देखकर घर युवती पहुंची तो अंदर चोर घुसा हुआ मिला। हिम्मत कर उसने दरवाजा बंद करने की कोशिश की, लेकिन चोर ने चाकू दिखाकर उसे डराया और भाग गया। पीड़ित पक्ष ने रानी थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई। पुलिस मामले में जांच में जुटी हुई है। रानी पुलिस थाना एसएसओ भंवरलाल ने बताया कि सावलता गांव निवासी घीसाराम पुत्र दुदाराम सीरवी ने रिपोर्ट दी है कि जिसमें बताया कि 26 जनवरी को वह अपनी पत्नी सहित खेत पर गया हुआ था। उसकी 23 साल की बेटी दीपिका गांव की स्कूल में आयोजित गणतंत्र दिवस का प्रोग्राम देखने गई थी। दोपहर करीब डेढ़ बजे वापस घर लौटी तो घर के पास एक पेड़ के नीचे दो युवक बैठे मिले। घर के पास गई तो देखा मुंह पर रुमाल बांध एक युवक घर से सामान चोरी कर रहा था। इस पर उसने घर का मुख्य दरवाजा बाहर से बंद कर दिया। बाड़े में घर का दूसरा दरवाजा बंद करने गई तो चोर गेट से निकलता हुआ दिखा। रोकने का प्रयास किया तो उसने चाकू दिखाकर लड़की को डरा दिया और पेड़ के नीचे बैठे दो युवकों के साथ बाइक पर बैठकर भाग गया। इसको लेकर रानी पुलिस ने मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई हेतु जांच शुरू की गई तथा पुलिस ने बताया कि घर से सोने चांदी के गहने और नब्बे हजार रुपये लेकर भागे चोर। उनके घर से करीब छह तोला सोने के गहने, एक किलो चांदी के गहने, नब्बे हजार रुपये और कैश चोरी कर ले गए। रिपोर्ट में बताया कि उनकी बेटी दीपिका की शादी हो रखी है। उसने मिलने करीब दस दिन पहले ही गांव आई थी।